हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Horizon Classes. So दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम financial statement of sole proprietor chapter का Part 5 देखेंगे दोस्तों। और आज की इस वीडियो में हम 15 मार्क्स का Problem स्टार्ट करने वाले हैं दोस्तों। सो, आज की इस वीडियो में जो हमारा financial statement of non manufacturing entities का जो आज का Problem, हम 15 मार्क्स का Problem आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। आज के इस वीडियो में Trading Account, Profit and Loss Account and balance sheet एक ही वीडियो में करेंगे, विद दी एडजस्टमेंट्स करेंगे। जो आपको मोस्टली क्वेश्चन पूछा जाता है वही क्वेश्चन मैं आज की इस वीडियो में करवाने वाला हूं दोस्तों। आज की इस वीडियो में पहले हम क्वेश्चन पढ़ेंगे, उसके बाद हम उस क्वेश्चन का आंसर करेंगे और लास्ट में मैं आपको उसी तरह का प्रैक्टिस क्वेश्चन दूंगा, आप प्रैक्टिस कीजिएगा और उसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताइएगा दोस्तों। सो चलिए दोस्तों हमारे क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं।
सो चलिए दोस्तों पहले हम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन दिया गया है, from the following trial balances you are required to prepare trading account, profit and loss account and balance sheet. ये जो आपको इंफॉर्मेशन दिया गया है नीचे, उसका इंफॉर्मेशन लेते हुए आपको trading account, profit and loss account and balance sheet तीनों आपको बनानी है दोस्तों। सो चलिए दोस्तों बना लेते हैं। नीचे आपको इंफॉर्मेशन दिया गया है, एक बॉक्स है दोस्तों, बॉक्स में सारा इंफॉर्मेशन है, कैपिटल है, ड्राइंग्स है, परचेजेस है, सेल्स है, ओपनिंग स्टॉक है, सैलरी है, इंश्योरेंस है, प्लांट एंड मशीनरी है, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी है, रेंट है, कमीशन है, वेजेस है, कैरिएज इनवर्ड्स है, डेप्टर्स है, क्रेडिटर्स है, इन्वेस्टमेंट है, बिल्डिंग है, कैश इन हैंड है एंड कैश एट बैंक है। इतना सारा इंफॉर्मेशन आपको बॉक्स में दिया गया है दोस्तों। और आपको नीचे एडजस्टमेंट भी दिए गए हैं, चार एडजस्टमेंट है, जिसमें फर्स्ट है क्लोजिंग स्टॉक है, सेकंड है आउटस्टैंडिंग सैलरी है एंड थर्ड है इंश्योरेंस प्रीपेड है एंड फोर्थ है डेप्रिसिएशन है। ये चारों भी आपको एडजस्टमेंट दिए गए हैं दोस्तों। ये सारा इंफॉर्मेशन लेते हुए आपको trading account, profit and loss account and balance sheet बनानी है। सो चलिए दोस्तों बना लेते हैं।
तो दोस्तों आ जाइए दोस्तों हमारे आंसर की तरफ। दोस्तों हमें आंसर में पहले Trading Account बनाना है, उसके बाद दोस्तों Profit and Loss Account बनाना है, उसके बाद हमें बैलेंस शीट बनाना है। यहाँ पर हमारा Trading Account का फॉर्मेट आ गया, उसके बाद इसके नीचे Profit and Loss Account का फॉर्मेट है दोस्तों, और हमारे नेक्स्ट पेज पे है दोस्तों बैलेंस शीट का फॉर्मेट। ये हमें तीन चीजें यहाँ पर बनानी है दोस्तों। सो चलिए अब हमारे क्वेश्चन के हिसाब से हम जो एंट्री जो से अकाउंट में आएगी वो अकाउंट में हम पुट करेंगे दोस्तों। और एक बात मैं आपको बता दूं, जो आपके बॉक्स में सारे क्वेश्चन में, जो आपके क्वेश्चन में सारे एंट्रीज बॉक्स में दिए गए थे उसकी एंट्री सिर्फ एक ही बार बनती है, और जो एडजस्टमेंट्स है एडजस्टमेंट की एंट्रीज हमेशा दो अकाउंट्स में आती है दोस्तों। वह कैसे करना, चलिए चलते हैं, पहले क्वेश्चन को देखते हुए एक एक से करेंगे दोस्तों। क्वेश्चन में फर्स्ट देखिए दोस्तों, आपको कैपिटल है 2,20,000 का। कैपिटल हमेशा कहां आता है दोस्तों, हमने फॉर्मेट पिछले वीडियो में ही कर दिया था। यहां पर मैं आपको पर्टिकुलर पर्टिकुलर नहीं बताऊंगा को कहां से आएगा बोल के, एक बार फॉर्मेट चेक कर लीजिएगा, क्योंकि वहां पर फॉर्मेट देख लेंगे तो पूरा क्लियर हो जाएगा। सो चलिए दोस्तों, कैपिटल हमें हमेशा आता है हमारे बैलेंस शीट में, लायबिलिटी साइड आता है दोस्तों। सो चलिए लिख लेते हैं 2,20,000। इसके अभी नेक्स्ट एंट्रीज आएंगे दोस्तों, इसलिए हम अमाउंट बाहर ही रख रहे हैं दोस्तों। उसके बाद देखिए आपके क्वेश्चन में ड्राइंग्स है 10,000 के ड्राइंग्स है दोस्तों।
ड्राइंग्स हमेशा आपके कैपिटल में से माइनस होते हैं दोस्तों, जो हमने कल की वीडियो में देख लिया था। ड्राइंग्स हमेशा कैपिटल में से माइनस होते हैं दोस्तों। सो लेस कैपिटल में से माइनस होंगे, लेस ड्राइंग्स अमाउंट था दोस्तों माइनस टेन थाउजेंड, ये बाद में माइनस करेंगे अभी हम। उसके बाद देखिए, उसके बाद आपके क्वेश्चन में दोस्तों परचेजेस है, परचेजेस 1,62,000 के परचेजेस है दोस्तों। परचेज हमेशा किस में आता है? हमेशा परचेजेस दोस्तों हमारे Trading Account में आता है। सो Trading Account में, Trading Account में परचेजेस कितने का था दोस्तों? 1,62,000 के परचेजेस थे। उसके बाद देख लीजिए दोस्तों क्या है, उसके बाद है दोस्तों हमारे क्वेश्चन में सेल्स है। सेल्स हमारे क्वेश्चन में 2,82,000 के सेल्स है। सेल्स हमेशा Trading Account के क्रेडिट साइड आता है। सेल्स 2,82,000 के सेल्स है दोस्तों। उसके बाद हमारे क्वेश्चन में देखिए ओपनिंग स्टॉक है, ओपनिंग स्टॉक 32,000 का ओपनिंग स्टॉक है और Trading Account के ओपनिंग स्टॉक डेबिट में आता है। ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक का अमाउंट दोस्तों 32,000 था। उसके बाद नेक्स्ट देखिए दोस्तों सैलरी है। सैलरी हमारा 12,000 सैलरी है। सैलरी हमारे लिए एक्सपेंस होगा, सो एक्सपेंस हमारे Profit and Loss Account में आते हैं। Profit and Loss Account में डेबिट में एक्सपेंस आएंगे। सो सैलरी कितना है दोस्तों? सैलरी 12,000 हमारा सैलरी था। उसके बाद नेक्स्ट देखिए दोस्तों इंश्योरेंस है। इंश्योरेंस का अमाउंट 5,600 है दोस्तों और इंश्योरेंस भी हमारे लिए एक्सपेंस होगा। सो इंश्योरेंस, इंश्योरेंस भी हमारे लिए एक्सपेंस होगा दोस्तों, तो 5,600। ये 12,000 हम बाहर नहीं लिखेंगे दोस्तों, क्योंकि हम, हमारा एडजस्टमेंट पे, अ, सैलरी का है अभी, तो हम बाहर नहीं लिखेंगे, इंश्योरेंस भी बाहर नहीं लिखेंगे। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है प्लांट एंड मशीनरी है। प्लांट एंड मशीनरी 40,000 है। प्लांट एंड मशीनरी हमारे लिए एसेट्स है, तो एसेट्स में आएगा बैलेंस शीट में। So plant and machinery, plant and machinery का अमाउंट है दोस्तों 40,000 है, ये भी बाहर लिखेंगे क्योंकि इसका भी हमारा एडजस्टमेंट आएगा दोस्तों। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्या है, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी का अमाउंट है दोस्तों 3200। प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी हमारे लिए एक्सपेंसेस है, एक्सपेंसेस सारे हमारे Profit and Loss Account में आते हैं। प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी अमाउंट था दोस्तों 3200। उसके बाद देखिए दोस्तों हमारे क्वेश्चन में रेंट है। रेंट हमारा है 12,000 का हमारा रेंट है दोस्तों। रेंट भी हमारे लिए एक्सपेंसेस होगा, एक्सपेंस हमारे Profit and Loss Account में आते हैं। रेंट है दोस्तों 12,000 का रेंट है, चलिए लिख लीजिए। उसके बाद है कमीशन रिसीव्ड है दोस्तों। कमीशन रिसीव्ड हमारे लिए इनकम होगा, हमें रिसीव हो रहा है। इनकम्स कहाँ आते हैं दोस्तों? Profit and Loss Account में इनकम्स हमारे सारे क्रेडिट साइड आते हैं दोस्तों। Credit side commission रिसीव्ड है दोस्तों, कमीशन रिसीव्ड का अमाउंट है 3200। क्लियर है दोस्तों यहाँ तक? I hope यहाँ तक पूरा क्लियर होगा। उसके बाद देखिए वेजेस है, वेजेस का अमाउंट 20,000 है। वेजेस हमेशा हमारे Trading Account में आता है। सो वेजेस कितने का था दोस्तों? वेजेस, वेजेस था हमारा 20,000 का वेजेस था। यहाँ तक हमने कर लिया। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है दोस्तों कैरिएज इनवर्ड। कैरिएज इनवर्ड का अमाउंट है 8000। कैरिएज इनवर्ड भी हमारा Trading Account में आता है। Trading Account में जैसा कैरिएज इनवर्ड का मतलब होता है कि हम वो क्या कर रहे हैं, हमें सप्लायर के पास से कंपनी तक लाने के लिए जो भी खर्चे जाते हैं वो सारे Trading Account में आते हैं। सो कैरिएज इनवर्ड भी वही है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट होता है। कैरिएज इनवर्ड, कैरिएज इनवर्ड भी हमारे Trading Account में ही आएगा दोस्तों, ये 8000। या फॉर्मेट समझेंगे तो ये पता चल जाएगा कि कौन सी एंट्री कहां पर आएगी बोल के, वरना ये बहुत कंफ्यूजन हो जाएगा। तो एक बार फॉर्मेट देख लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट है दोस्तों डेप्टर्स है। डेप्टर्स दोस्तों हमारा 56,000 का डेप्टर्स है। डेप्टर्स हमारे बैलेंस शीट में आता है दोस्तों। सो डेप्टर्स बैलेंस शीट में आता है 56,000 का डेप्टर्स है दोस्तों। उसके बाद नेक्स्ट देखिए क्रेडिटर्स है। क्रेडिटर्स 27,000 के क्रेडिटर्स है दोस्तों। क्रेडिटर्स हमारे बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड आते हैं। सो क्रेडिटर्स 27,000 के हमारे क्रेडिटर्स है दोस्तों। उसके बाद नेक्स्ट देखिए इन्वेस्टमेंट है। इन्वेस्टमेंट हमारा 18,000 का इन्वेस्टमेंट है दोस्तों। सो इन्वेस्टमेंट भी हमारे लिए एसेट होगा। सो एसेट साइड ही बैलेंस शीट के एसेट साइड आएगा। इन्वेस्टमेंट कितना है दोस्तों? इन्वेस्टमेंट 18,000 का इन्वेस्टमेंट है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए बिल्डिंग। बिल्डिंग ली हमारे लिए एसेट है, कंपनी के नाम पे बिल्डिंग रहती है। सो बिल्डिंग भी हमारे लिए एसेट है। बिल्डिंग का अमाउंट है 1,34,000 है। सो यहाँ पर लिख लीजिए एसेट्स में बिल्डिंग 1,34,000। उसके बाद देखिए दोस्तों आपके क्वेश्चन में कैश इन हैंड है। कैश इन हैंड कंपनी के पास कैश है कहते हैं, वो भी कंपनी का एसेट ही होता है। कैश हमारा अमाउंट है 4,200 है। सो एसेट्स में लिख लीजिए कैश इन हैंड 4200। उसके बाद नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन में लास्ट दिया गया है दोस्तों कैश एट बैंक दिया गया है। कैश एट बैंक भी हमारे लिए एसेट ही होता है दोस्तों, कंपनी के नाम पे ही रहते हैं कैश एट बैंक को। सो कैश एट बैंक का अमाउंट है 15,200। सो कैश एट बैंक 15,200। ये हमने सारे हमारे जो भी बॉक्स में दिया गया था सारे एंट्रीज हमने बॉक्स के हिसाब से पूरे लिख दिए दोस्तों, कहां कहां पर आएंगे बोल के। अब हमारा नेक्स्ट काम है दोस्तों, हमें एडजस्टमेंट के सारे एंट्रीज करने हैं। मैंने जैसे कहा एडजस्टमेंट की हमेशा एंट्री दो टाइम्स बनती है दोस्तों, दो अकाउंट्स में हमेशा एडजस्टमेंट की एंट्रीज आती है दोस्तों। फर्स्ट एडजस्टमेंट है दोस्तों क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक 40,000 है दोस्तों। क्लोजिंग स्टॉक जैसे मैंने कल के ही वीडियो में बताया था, क्लोजिंग स्टॉक एक आएगा Trading Account में, एक आएगा दोस्तों बैलेंस शीट में। सो दोस्तों लिख लेते हैं, पहले आएगा दोस्तों Trading Account में। सो Trading Account में क्लोजिंग स्टॉक आएगा Closing stock trading account में 40,000 का क्लोजिंग स्टॉक है दोस्तों। और एक इसकी एंट्री बनती है बैलेंस शीट में, बैलेंस शीट में इसकी एंट्री बनती है एसेट साइड में। क्लोजिंग स्टॉक हमेशा याद रख लीजिए। क्लोजिंग स्टॉक का अमाउंट था दोस्तों 40,000 का क्लोजिंग स्टॉक का अमाउंट था। नेक्स्ट है दोस्तों आउटस्टैंडिंग सैलरी। आउटस्टैंडिंग सैलरी का अमाउंट है 1400 आउटस्टैंडिंग सैलरी कहते हैं, यानी इतनी सैलरी अभी कंपनी ने अभी नहीं पे की है, ये पे करना है, पे करना है तो ये कंपनी के लिए एक्सपेंस होगा। सो पहला कहाँ आएगा आउटस्टैंडिंग सैलरी है, जो सैलरी है सैलरी में ऐड होगा, ऐड आउटस्टैंडिंग सैलरी कितना है दोस्तों 1400 का आउटस्टैंडिंग सैलरी है। सो कैलकुलेट कर लीजिए, 12,000 प्लस 1400 करेंगे तो हमारा आंसर 13,400 आएगा दोस्तों। ये आउटस्टैंडिंग सैलरी यानी पहले तो हमें सैलरी का इतना एक्सपेंस है और लास्ट ईयर का भी हमने पे नहीं किया, लास्ट ईयर का पे नहीं किया तो वो भी हमारे लिए एक्सपेंस होगा। सो इसमें ऐड होगा 1400। और एक एंट्री कहाँ बनेगी, और एक एंट्री दोस्तों बैलेंस शीट में बनेगी। बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड आई हमारी आउटस्टैंडिंग सैलरी की एंट्री बनेगी, आउटस्टैंडिंग सैलरी सिर्फ जो आउटस्टैंडिंग सैलरी एडजस्टमेंट में अमाउंट था वही लिखना है 1400 दोस्तों। उसके बाद दोस्तों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में है इंश्योरेंस प्रीपेड है, इंश्योरेंस प्रीपेड 1000 है दोस्तों, यानी इंश्योरेंस प्रीपेड यानी पहले का पहले एडवांस में ही हमने नेक्स्ट ईयर का भी इंश्योरेंस पे कर दिया कहते हैं, एडवांस में ही पे कर दिया तो वो हमारे लिए क्या होगा, वो हमारे लिए एसेट होगा दोस्तों। एसेट होगा तो पहले हम क्या करेंगे, Profit and Loss Account में जो हमारा इंश्योरेंस है इंश्योरेंस में वो माइनस करेंगे। ये तो हमारा 5600 का एक्सपेंसेस था, लेकिन हमने क्या किया, हमने एडवांस में ही क्या कर दिया, प्रीपेड कर दिया दोस्तों। एडवांस में हमने 1000 रुपीज पे कर दिए। सो प्रीपेड कितने का, 1000 का, सो माइनस 1000, सो 5600 में 1000 गया तो 4600 हमारा प्रीपेड का ये इंश्योरेंस का अमाउंट आ जाएगा दोस्तों। इसकी और एक एंट्री बनेगी हमारी एसेट साइड बनेगी दोस्तों, इंश्योरेंस प्रीपेड कितना था दोस्तों, 1000 था। उसके बाद हमारा लास्ट एडजस्टमेंट क्या कहता है दोस्तों, लास्ट एडजस्टमेंट है depreciate plant and machinery by 10%। Depreciation निकालो बोल रहा है, प्लांट एंड मशीनरी पे 10% का डेप्रिसिएशन निकालो बोल रहा है दोस्तों। सो चलिए दोस्तों निकाल लेते हैं। यहाँ पर प्लांट एंड मशीनरी है, प्लांट एंड मशीनरी क्या कहते हैं, 10% घटा कहते हैं। सो माइनस होता है डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन माइनस होता है। आपके स्क्रीन के ऊपर कैलकुलेट दिख रहा होगा दोस्तों, 40,000 पे हमें 10% का निकालना है दोस्तों। 40,000 इंटू 10% का करें तो हमें कितना आएगा दोस्तों, 4,000 का हमारा डेप्रिसिएशन हो रहा है। सो 4,000 डेप्रिसिएशन हो रहा है तो 40,000 में से जब हमारा 4,000 जाएगा तो हमारा आंसर आएगा 36,000 का हमारा प्लांट एंड मशीनरी बच गया दोस्तों। अब इसकी डबल एंट्री होगी, डबल एंट्री कहाँ होगी, है हमें क्या हो रहा है, डेप्रिसिएशन हमें लॉस हो रहा है, एक्सपेंसेस हो रहा है, लॉस हो जा रहा है, लॉस कहाँ होगा, Profit and Loss Account में होगा। सो डेप्रिसिएशन सो डेप्रिसिएशन का कितना था, 4000 था। वो टोटल अमाउंट नहीं लेना दोस्तों, डेप्रिसिएशन कितना अमाउंट का हुआ था सिर्फ उतना ही अमाउंट हमें लेना है दोस्तों। ये सारा दोस्तों हमने क्या कर लिया, हमने जो हमारे एंट्रीज थे सारे बॉक्स के एंट्रीज भी कर दिए, एडजस्टमेंट के भी सारे एंट्रीज कर दिए दोस्तों। अब हमें क्या करना है, हमें सिर्फ कैलकुलेशन करना है। सो चलिए दोस्तों कर लेते हैं कैलकुलेशन। पहले Trading Account निकाल, निकाल लेते हैं। Trading Account का पहले क्रेडिट का बैलेंस क्या होता है देखते हैं। 2,82,000 प्लस 40,000 करेंगे तो हमारा अमाउंट दोस्तों 3,22,000 आ जाएगा। उसके बाद इसका अमाउंट निकालते हैं। इसका अमाउंट देखिए दोस्तों 32,000 प्लस 1,62,000, 20,000 प्लस 8,000 करेंगे तो इसका अमाउंट दोस्तों 2,22,000 आएगा। सो देख लीजिए दोस्तों कौन सा बड़ा है, 3,22,000 बड़ा है क्या 2,22,000 बड़ा है। सो 3,22,000 बड़ा है तो 3,22,000 दोनों साइड रख लेते हैं। यहाँ पर भी 3,22,000 रख लेते हैं दोस्तों। अब डिफरेंस लेना है, 3,22,000 में से 2,22,000 निकालेंगे तो 1 लाख हमारा बच जाएगा। 1 लाख हमारा डिफरेंस आ रहा है, 1 लाख डिफरेंस लिख दीजिए और ये हमारा हो गया दोस्तों ग्रॉस प्रॉफिट। ये ग्रॉस प्रॉफिट कहां पर ट्रांसफर होता है दोस्तों, ग्रॉस प्रॉफिट हमारा ट्रांसफर होता है क्रेडिट साइड। ये हमेशा आपको याद ही है। क्रेडिट साइड ट्रांसफर हो गया, क्रेडिट साइड आएगा दोस्तों ग्रॉस प्रॉफिट। कितने का हुआ दोस्तों, 1 लाख का। सो चलिए 1 लाख। अब चलिए Profit and Loss Account का टोटल लेवल निकाल लेते हैं। पहले इसका भी क्रेडिट साइड का निकालेंगे। 1 लाख प्लस 3200 करेंगे तो हमारा अमाउंट आएगा दोस्तों 1,03,200। सो इसका भी टोटल निकाल लेते हैं। 13,400, 4,600, 3,200, 12,000 प्लस 4,000 करेंगे तो इसका अमाउंट आ रहा है दोस्तों 37,200 आ रहा है दोस्तों। सो देख लीजिए कौन सा बड़ा है, 1,03,200 बड़ा है क्या 37,200 बड़ा है। सो 1,03,200 बड़ा है दोस्तों। सो यहाँ पर भी 1,03,200 ही लिख लेते हैं दोस्तों। सो चलिए डिफरेंस निकाल लीजिए। 1,03,200 में से 37,200 आया, बच, निकाल गया तो कितना बच गया दोस्तों, बच गया हमारा 66,000। 66,000 क्या है दोस्तों हमारा, ये नेट प्रॉफिट है दोस्तों। यहाँ तक हमने क्या कर लिया, Profit and Loss Account का भी सारा कॉन्सेप्ट हमने कर लिया दोस्तों। अब लास्ट क्या है, बैलेंस शीट है। ये जो हमारा नेट प्रॉफिट का अमाउंट है वो बैलेंस शीट में ट्रांसफर होता है। सो बैलेंस शीट में ट्रांसफर कर लीजिए दोस्तों। बैलेंस शीट में कहां पर ट्रांसफर होता है, कैपिटल में ऐड होता है दोस्तों। ऐड नेट प्रॉफिट ऐड होता है दोस्तों, 66,000 का ऐड होगा। सो चलिए दोस्तों कर लेते हैं। 2,22,000 प्लस 66,000 माइनस 10,000 करेंगे तो हमारा अमाउंट आ गया दोस्तों 2,76,000। ये हमारा कैपिटल का टोटल अमाउंट है 2,76,000। अब चलिए दोस्तों पहले एसेट्स का निकाल लेंगे, उसका लायबिलिटीज का हम निकालेंगे। एसेट्स का देखिए दोस्तों 36,000 प्लस 56,000 प्लस 18,000 प्लस 1,34,000 प्लस 4,200 प्लस 15,200 प्लस 40,000 प्लस 1,000 करेंगे तो हमारा अमाउंट आ जाएगा दोस्तों 3,04,400।
Three lakh four thousand four hundred हमारा एसेट्स का टोटल आ गया दोस्तों। अब देखना है हमें लायबिलिटीज का टोटल कितना आता है। अगर लायबिलिटीज का टोटल राइट है, सेम आ रहा है, तो समझ लीजिए आंसर पूरा हमारा राइट है, वरना हमारा पूरा आंसर रॉन्ग है। सो देख लीजिए लायबिलिटीज का two lakh seventy six thousand plus twenty seven thousand plus fourteen hundred करेंगे तो इसका भी टोटल दोस्तों three lakh four thousand four hundred आ रहा है दोस्तों। सो ये था दोस्तों हमारा बैलेंस शीट का टोटल हमारा टैली होगा। यहाँ पर भी three lakh four thousand four hundred, यहाँ पर भी three lakh four thousand four hundred. ये हमने पूरा बैलेंस शीट टैली कर लिया दोस्तों। हमने पहले Trading Account कर लिया, उसका Profit and Loss Account कर लिया, उसके बाद हमने पूरा बैलेंस शीट कर लिया दोस्तों। I hope आपको सारे के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे दोस्तों। और जैसे मैंने कहा था मैं लास्ट में आपको इसी तरह क्वेश्चन दूंगा, आपके स्क्रीन के ऊपर वो क्वेश्चन दिख रहा होगा, आप प्रैक्टिस कीजिएगा दोस्तों और इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताइएगा दोस्तों। और आप जानते हो दोस्तों हम Financial Accounting की क्लासेस स्टार्ट कर दिए थे, जिसके प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पर आपको एक ही जगह पर सारी क्लासेस मिल जाएंगी दोस्तों। और पिछली वीडियो में मैंने, मैंने इसका फॉर्मेट बताया था दोस्तों, जो मैं यहाँ पर जो जो एंट्रीज जहां पर आ रहे हैं वो यहाँ पर थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हुआ होगा, लेकिन आप फॉर्मेट देख लेंगे तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा फॉर्मेट हमारा। मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा दोस्तों। ये था दोस्तों हमारा आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने सारे फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। Thank you so much.